दोस्तों, इस चैनल पे फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट्स को बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, जैसे कि Hindi, English, pol science, history etcetera. तो सिंपली आपको उन सब्जेक्ट्स की वीडियो देखने के लिए चैनल के आइकन पे क्लिक करना है एंड then आपके सामने जब अगला इंटरफेस ओपन होगा तो आपको प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जब आपके सामने बहुत सारी प्लेलिस्ट ओपन होंगी तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यही सारे आपकी सब्जेक्ट की सारे चैप्टर वाइज वीडियो मिल जाएंगी आपको यहाँ पे। तो आप एक एक करके वो सारे चैप्टर्स देख सकते हैं अपने।
Hello friends, welcome to Shrivastav classes. आज के इस वीडियो के अंदर हम अपने सब्जेक्ट एजुकेशन के यूनिट सेकंड का चैप्टर फोर करने वाले हैं, जिसका नाम है एक विकासशील एवं लोकतांत्रिक समाज के संदर्भ में शिक्षा के उद्देश्यों के निर्माण के आधार। फ्रेंड्स, हम ऑलरेडी हमारे यूनिट सेकंड के तीन चैप्टर्स ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, हम हमारी फर्स्ट यूनिट भी अपलोड कर चुके हैं और हमारे चैनल पर ग्रेजुएशन के और भी सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, जिनकी वीडियोस के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अपना यूनिट सेकंड का चैप्टर फोर। फ्रेंड्स, एक बात और बता दूं, हमारी ये जो यूनिट सेकंड है ये इसका लास्ट चैप्टर है। इस वीडियो के अंदर हमारी यूनिट सेकंड कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, और हमारी एजुकेशन की बुक के अंदर टोटल तीन यूनिट है, तो दो कंप्लीट हो जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट हमारा, शिक्षा मानव के जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है कि जो शिक्षा होती है, यानी कि जो एजुकेशन होती है, वो एक इंसान की पूरी लाइफ के अंदर, उसके जीवन के अंदर एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। ठीक है, शिक्षा के ज़रिए ही एक व्यक्ति के व्यक्तित्व का निर्माण होता है, यानी एजुकेशन शिक्षा के ज़रिए ही एक इंसान के व्यक्तित्व का, उसकी पर्सनैलिटी का निर्माण होता है। उसके व्यवहार में बदलाव आते हैं, जैसे किसी का बिहेवियर चेंज होता है तो बिहेवियर में जो जो चेंजेस आते हैं वो सब एजुकेशन की वजह से ही आते हैं, शिक्षा की वजह से ही आते हैं। क्योंकि जैसे जैसे नॉलेज बढ़ती रहती है तो बिहेवियर जो होता है वो चेंज होता रहता है। शिक्षा ही उसे अपने अधिकारों और कर्तव्यों के प्रति जागरूक बनाती है, उसे संस्कृति से जोड़ती है, उसे आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाती है और समाज में उसकी भूमिका सुनिश्चित करती है। यानी शिक्षा जो है वो ही किसी व्यक्ति को उसके अधिकार और उसके कर्तव्यों के प्रति जागरूक बनाती है। उसको एक आदमी को, एक व्यक्ति को उसके अधिकारों से और उसके कर्तव्यों से परिचित कराती है, उसको संस्कृति से जोड़ती है। क्योंकि हमने अभी अपने पहले चैप्टर्स में पढ़ा था का पढ़ा था फ्रेंड्स कि जो संस्कृति होती है उसको शिक्षा के ज़रिए एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में भेजा जाता है। तो शिक्षा जो है वो संस्कृति से भी जोड़ती है एक व्यक्ति को, एक व्यक्ति को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर भी बनाती है। क्यों? क्योंकि जब कोई पढ़ा लिखा होगा तो वो जॉब वगैरह भी कर पाएगा, जिससे कि वो आर्थिक रूप से, मतलब पैसों से रिलेटेड आत्मनिर्भर हो जाएगा और समाज में जो है उसकी भूमिका सुनिश्चित करती है, वो भी शिक्षा ही करती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, शिक्षा के फैले हुए क्षेत्र को ध्यान में रखकर उसकी प्राप्ति के लिए इसके उद्देश्यों का निर्माण एक महत्वपूर्ण क्रिया है। यानी कि शिक्षा जो है वो बहुत ज़्यादा फैली हुई है, यानी कि शिक्षा ये तो है नहीं कि हमने थोड़ा बहुत पढ़ लिया शिक्षा पूरी हो गई, नहीं फ्रेंड्स, आपको पता है, मतलब शिक्षा का जो क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा फैला हुआ है और उसको ध्यान में रखकर शिक्षा की प्राप्ति के लिए इसके लिए कुछ उद्देश्यों का निर्माण करना भी एक बहुत ज़रूरी काम है, ठीक है। तो shiksha ke uddeshy का जो महत्व है वो इस प्रकार से समझा जा सकता है। कैसे? कि शिक्षण प्रक्रिया को सही दिशा प्रदान करते हैं, यानी कि शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं, यानी कि अगर मतलब किसी को शिक्षा क्यों दी जा रही है, उसके जो उद्देश्य होते हैं, किन लक्ष्यों के साथ शिक्षा दी जाती है, उनकी बात कर रहे हैं। तो ये जो उद्देश्य होते हैं ये शिक्षण प्रक्रिया को सही दिशा प्रदान करते हैं, यानी कि एक टीचर किस प्रक्रिया का इस्तेमाल करके बच्चों को पढ़ाए तो ये उसको सही दिशा देते हैं शिक्षण प्रक्रिया को। शिक्षा की प्रक्रिया को लगातार चलाने में सहायता करते हैं ये उद्देश्य, और विद्यालय प्रशासन को ठीक ढंग से चलाने में भूमिका निभाते हैं, यानी कि शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं ये एक स्कूल का जो पूरा मैनेजमेंट होता है उसको ठीक ढंग से चलाने में भूमिका निभाते हैं। अधिगमकर्ता की दिशा स्पष्ट रूप से निर्देशित करते हैं। अधिगमकर्ता कौन? अधिगम का मतलब होता है फ्रेंड्स लर्न, यानी कि सीखना कुछ, ठीक है। तो जो अधिगमकर्ता होते हैं उनकी दिशा जो होती है उसको स्पष्ट रूप से निर्देशित करते हैं ये shiksha ke uddeshy. बच्चों के माता पिता, अभिभावक और जनसाधारण में शिक्षा के प्रति जागरूकता लाने में भी सहायक होते हैं shiksha ke uddeshy. तो ये shiksha ke uddeshy थे कुछ, ठीक है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट हेडिंग है हमारी, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा shiksha ke uddeshy निर्माण का आधार, यानी कि शिक्षा के जो उद्देश्य हैं उनका निर्माण करने चलते तो किस आधार पे हम शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण करते हैं, ठीक है। तो हमारी शिक्षा हमारे लोकतंत्र को समृद्ध करने के लिए सतत प्रयास करती रहती है। तो हमारे देश की जो शिक्षा प्रणाली है वो हमारे लोकतंत्र को समृद्ध करने के लिए हमेशा कोशिश करती रहती है, ठीक है। शिक्षा में लोकतंत्रीय विचारधारा का प्रभाव कुछ बातों पर पड़ता है। तो जो शिक्षा होती है, हमारी शिक्षा के अंदर लोकतंत्र जो विचारधारा है उसका असर पड़ता है कुछ बातों पे, जैसे कि समान अवसर प्रदान करना, शिक्षा के अंदर सबको समान अवसर प्रदान किया जाता है। व्यक्तिगत विभिन्नता का आदर करना, यानी कि हर एक इंसान की जो होती है उसकी खुद की सोच होती है, ठीक है, तो उसका आदर करना। सार्वभौमिक तथा अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना, सार्वभौमिक यानी कि यूनिवर्सल हर जगह, और ज़रूरी शिक्षा प्रदान करना, निःशुल्क शिक्षा देना यानी कि फ्री, और शिक्षा के व्यक्तित्व का सम्मान करना, शिक्षक जो होते हैं, टीचर जो होते हैं उनके पर्सनैलिटी का, उनके बिहेवियर का सम्मान करना, शिक्षा के समस्त साधनों में सहयोग आदि। तो ये ऐसी बहुत सारी बातें हैं जिनके अंदर शिक्षा के मतलब शिक्षा के अंदर जिनका लोकतंत्र विचारधारा का प्रभाव दिखाई देता है कि हाँ हमारी जो शिक्षा है उस पर लोकतंत्र का असर है, यानी कि हमारी जो सरकार है उसका असर पड़ता है, ठीक है।
विकासशील एवं लोकतांत्रिक समाज के संदर्भ में shiksha ke uddeshy के निर्माण के आधार निम्नलिखित हैं। यानी कि विकासशील और लोकतांत्रिक समाज के अगर इस तरीके से बात की जाए तो शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं इसके निर्माण के आधार इस प्रकार हैं। शिक्षा के उद्देश्य जो होते हैं उनका निर्माण इन आधारों पर किया जाता है। पहला दार्शनिक आधार, मनोवैज्ञानिक आधार, सामाजिक आधार, ऐतिहासिक आधार, आर्थिक आधार और राजनीतिक आधार। तो शिक्षा के उद्देश्यों को जो निर्माण किया जाता है वो इन छह आधारों पर किया जाता है, ठीक है। इन सब बातों को ध्यान में रखकर शिक्षा के उद्देश्यों का निर्माण किया जाता है। पहला अब हम देखेंगे अपना दार्शनिक आधार, ठीक है। तो दर्शन शब्द जो होता है वो दृश्य धातु और लिट प्रत्यय से बना है, जिसका मतलब होता है जिससे देखा जाए। यानी कि दर्शन शब्द का मतलब होता है जिससे देखा जाए। तो हम लोग क्या किससे देखते हैं? हम लोग अपनी आंखों से देखते हैं, ठीक है। तो ये जिससे देखा जाए में दो प्रकार आते हैं, पहला स्थूल नेत्र और दूसरा ज्ञान चक्षु, दिव्य चक्षु या फिर प्रज्ञा चक्षु। स्थूल नेत्र यानी कि जो हमारी आंखें हैं जिन्हें हम देख सकते हैं और मतलब जिनके द्वारा हम देखते हैं, लेकिन जिन्हें हम टच भी कर सकते हैं, अपनी इन नॉर्मल आंखों को देख भी सकता है दूसरा व्यक्ति, तो इन्हें स्थूल नेत्र कहते हैं। दूसरा होता है ज्ञान चक्षु, दिव्य चक्षु या फिर प्रज्ञा चक्षु। चक्षु का मतलब होता है नेत्र यानी कि आंखें। तो ये वो आंखें होती है, मतलब कि कहते हैं ना एक तरीके से कि ये बहुत दिव्य आदमी है, मतलब ये मन की आंखों से देखते हैं, तो वो जो मन की आंखें होती है उन्हें एक तरीके से ज्ञान चक्षु कहा जाता है, दिव्य चक्षु और प्रज्ञा चक्षु कहा जाता है। जो मतलब जो आंखें दिखाई नहीं देती हैं लेकिन मतलब अपने मन के हिसाब से जो हमें लगे उसे कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के अनुसार दर्शन यथार्थ के स्वरूप का तार्किक विवेचन है। तो जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन है उन्होंने कहा कि जो दर्शन है वो यथार्थ के स्वरूप का तार्किक विवेचन है। यानी कि इसका मतलब हुआ कि जीवन और जगत के वास्तविक स्वरूप, वास्तविक यानी कि असली जो होता है, रियल जो होता है, ठीक है। तो जीवन और जगत का जो असली स्वरूप होता है उसके तार्किक ढंग से विवेचना ही दर्शन है। तार्किक यानी कि तर्क, मतलब कि आ, उसकी अच्छाई बुराई, मतलब ये सब जानने के उसके ये सब जानने के बाद उसकी जो विवेचना करते हैं उसको ही दर्शन कहते हैं। तो ये डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने कहा था। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, दर्शन का एक महत्वपूर्ण संप्रदाय है। तो जो हमारा दर्शन है उसका एक खुद का महत्वपूर्ण संप्रदाय है जिसका नाम है षड दर्शन, ठीक है, जो कि स्वतंत्र चिंतन पर आधारित है। तो ये जो हमारा संप्रदाय है षड दर्शन, ये स्वतंत्र चिंतन पर आधारित है, यानी कि स्वतंत्र होकर खुले दिमाग से चिंतन करना, सोचना, ठीक है। तो इस संप्रदाय में सात दर्शनों को शामिल किया गया है। षड का मतलब ये होता है फ्रेंड्स सात, ठीक है। तो इस संप्रदाय में सात दर्शनों को शामिल किया गया है। अब देखते हैं वो क्या क्या है। पहला है हमारा सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, मीमांसा दर्शन, अद्वैत दर्शन और विशिष्ट अद्वैत दर्शन, ठीक है।
तो अभी हमने जो अपने वो एक एक दर्शन पढ़े थे साथ के साथ, अभी उनको हम एक एक करके अच्छे से समझेंगे। तो पहला है हमारा सांख्य दर्शन, ठीक है। तो सांख्य दर्शन की उत्पत्ति जो है वो संख्या शब्द से हुई है, यानी सांख्य जो हमारा शब्द है इसकी उत्पत्ति हुई है संख्या शब्द से, और जिसका मतलब होता है शुद्ध ज्ञान और संख्याओं का बोध, यानी कि शुद्ध ज्ञान का होना और संख्याओं का पता होना इसका मतलब होता है। इसमें बौद्धिक और सैद्धांतिक ज्ञान को ज़्यादा महत्व दिया गया है। बौद्धिक यानी बुद्धि से जो ज्ञान हम प्राप्त करते हैं अपने दिमाग से, और सैद्धांतिक यानी कि सिद्धांत यानी कि थ्योरी के द्वारा जो ज्ञान हम प्राप्त करते हैं, तो सांख्य दर्शन के अंदर इन दो तरीके के ज्ञान को ज़्यादा महत्व दिया गया है, ठीक है। यानी कि फ्रेंड जो हम अपनी अपने दिमाग से जो बातें हम सीखते हैं और कुछ थ्योरीज दी होती हैं, उन थ्योरी को पढ़ पढ़ के जो हम सीखते हैं तो उस ज्ञान को ज़्यादा महत्व दिया गया है। योग दर्शन और सांख्य दर्शन एक दूसरे के पूरक हैं। तो योग दर्शन अभी हम नेक्स्ट पढ़ेंगे अपना। तो ये जो योग दर्शन होता है, ये जो सांख्य दर्शन है, ये एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे के बिना ये अधूरे हैं। इसके जनक कपिल मुनि हैं कि सांख्य दर्शन जो है इसके जनक जो है वो कपिल मुनि है, और इन्होंने इसको आगे प्रचार प्रसार किया सांख्य दर्शन का। किसने? कपिल मुनि ने, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा योग दर्शन, ठीक है। तो योग जो हमारा शब्द है इसका मतलब होता है जोड़। योग का मतलब होता है जोड़, यानी कि दो चीज़ों का एक साथ मिलना जुड़ना। योग से तात्पर्य एक व्यक्ति के मानसिक पक्षों के जोड़ से होता है। तो योग जो शब्द हो गया, योग दर्शन में जो योग है इसका मतलब है एक इंसान के जो मानसिक पक्ष होते हैं उनको एक साथ जोड़ना, तो मतलब मानसिक पक्षों के जोड़ उसको योग कहते हैं, ठीक है। जिस तरह दर्शन को शिक्षा का सिद्धांत कहा जाता है, तो जिस तरीके से जो दर्शन होता है उसको शिक्षा का एक सिद्धांत माना जाता है, यानी कि एक तरीके से थ्योरी मानी जाती है, ठीक है। और शिक्षा जो है उसका व्यवहारिक पक्ष होता है, यानी कि दर्शन को शिक्षा का सिद्धांत माना जाता है और शिक्षा को दर्शन का व्यवहारिक पक्ष मानते हैं। तो ठीक उसी तरीके से सांख्य जो हो गया, यानी सांख्य दर्शन जो हो गया, ये एक सैद्धांतिक पक्ष हो गया, और योग दर्शन जो हो गया ये उसका व्यवहारिक पक्ष है, ठीक है। तो इसके प्रवर्तक महर्षि पतंजलि हैं। प्रवर्तक यानी कि जो जिन्होंने इसको आगे प्रचार प्रसार किया वो महर्षि पतंजलि हैं। नेक्स्ट है हमारा न्याय दर्शन। तो न्याय का मतलब होता है विश्लेषणात्मक चिंतन तथा ज्ञान मीमांसा। तो ज्ञान जो हमारा न्याय शब्द हो गया इसका मतलब ही होता है विश्लेषणात्मक चिंतन, यानी कि किसी चीज़ का विश्लेषण करना, उसके ऊपर सोचना, विश्लेषण करते हुए सोचना, उसकी अच्छाई बुराई, उसका फ़ायदा नुकसान, हर चीज़ को बारे में छोटी से छोटी बात के बारे में सोचना। और ज्ञान मीमांसा, ज्ञान मीमांसा का मतलब होता है विचार करना, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसे तर्क का विज्ञान और कारण का विज्ञान भी कहा जाता है। तो जो न्याय दर्शन है इसको तर्क का विज्ञान यानी कि लॉजिकल साइंस भी कह देते हैं और कारण का विज्ञान भी कह देते हैं, ठीक है।
इसके प्रवर्तक जो है वो गौतम मुनि है। कौन है? गौतम मुनि, यानी कि इसको आगे प्रचार प्रसार करने वाले गौतम मुनि हैं और इसलिए इसको गौतम का अक्षपद भी कहते हैं, क्योंकि इसका जो प्रवर्तक थे वो गौतम मुनि थे, इसलिए इसको गौतम का अक्षपद भी कह देते हैं। अक्षपद का मतलब होता है फ्रेंड्स शास्त्र का विशेषज्ञ, यानी कि कोई ऐसा पर्सन जिसको शास्त्र की पूरी नॉलेज हो, ठीक है। तो जो न्याय दर्शन था, इसको न्याय शास्त्र जो था इसको गौतम जी ने लिखा था, इसलिए इनको गौतम का अक्षपद भी कह देते हैं। फोर्थ है हमारा वैशेषिक दर्शन, ठीक है। तो इसका जो है विकास वो सांख्य दर्शन के बाद हुआ, यानी कि जब सांख्य दर्शन का विकास हो गया उसके बाद वैशेषिक दर्शन का विकास हुआ और फिर वैशेषिक दर्शन के बाद न्याय दर्शन का विकास हुआ था, ठीक है। तो वैशेषिक दर्शन जो है वो विशेष शब्द से लिया गया, यानी वैशेषिक जो शब्द है ये विशेष एक शब्द है उससे लिया गया है, जिसका मतलब होता है किसी भी चीज़ के विशिष्ट लक्षण या विशिष्ट अस्तित्व का होना, यानी कि किसी भी चीज़ के जो यहाँ इम्पोर्टेंट जो मेन लक्षण होते हैं कि हाँ ये इसी से रिलेटेड है और उसके विशिष्ट अस्तित्व का होना उसको कहते हैं वैशेषिक, ठीक है। इसके अंदर जो है वो वस्तु के निष्कर्ष, भाव, तात्पर्य को महत्व दिया जाता है, यानी कि जो हमारा वैशेषिक दर्शन हो गया इसके अंदर किसी भी चीज़ के निष्कर्ष, भाव और तात्पर्य को ज़्यादा महत्व दिया जाता है कि उसका कितना विस्तार है, यानी कि किसी भी चीज़ का जो मतलब होता है वो कितना ज़्यादा फैला हुआ है, उसका भाव कितना ज़्यादा फैला हुआ है, इस दर्शन के अंदर उस चीज़ को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। इसके प्रवर्तक जो हैं वो कणाद मुनि हैं। प्रवर्तक यानी मैंने अभी फिर से बताया, इसको आगे प्रचार प्रसार करने वाले जो हैं वो कणाद मुनि हैं। नेक्स्ट है हमारा मीमांसा दर्शन। तो मीमांसा का मतलब होता है विचार, यानी कि सोचना। तो मीमांसा वेद के पहले वाले पक्ष से संबंधित है, यानी कि जब तक वेद बने भी नहीं थे उस समय से मीमांसा जो है उससे संबंधित है, इसलिए इसे पूर्व मीमांसा भी कह देते हैं या फिर कर्मकांड मीमांसा भी कह देते हैं, और इसे धर्म मीमांसा भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अद्वैत दर्शन। तो अद्वैत दर्शन का जो मुख्य खंड है वो अंतिम सत्य और ब्रह्मा से संबंधित है। तो अंतिम दर्श-, दर्शन जो है इसका जो मुख्य खंड है, यानी कि जो इसका मेन पार्ट है अद्वैत दर्शन का, वो अंतिम सत्य यानी आखिरी सच और ब्रह्म से संबंधित है। ब्रह्म के संबंध में तीन प्रमाण है इस दर्शन में, प्रत्यक्ष अनुभूति, तार्किक चिंतन और शून्य की व्याख्या, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा विशिष्ट अद्वैत दर्शन। तो विशिष्ट अद्वैत दर्शन जो है वो दर्शनवादी जीवात्मा को सच मानते हैं, यानी कि विशिष्ट अद्वैत के जो दर्शन को मानने वाले थे, विशिष्ट अद्वैत दर्शन को मानने वाले लोग जीवात्मा को सच मानते हैं। विशिष्ट अद्वैतवादी ब्रह्म और जीव में कोई भेद नहीं करते। इनके लिए ब्रह्म में और एक इंसान में, यानी ब्रह्म में और जीव में कोई फर्क नहीं है, क्योंकि जीव जो है वो ही ब्रह्मा का रूप है।
ज्ञान की वास्तविकता के लिए तीन प्रमाण माने गए हैं इसमें, प्रत्यक्ष, अनुमान और शब्द। इस दर्शन में रामानुजाचार्य का विशेष योगदान है, यानी कि ये जो विशिष्ट अद्वैत दर्शन था इसमें अपना सबसे ज़्यादा योगदान जो दिया वो रामानुजाचार्य ने दिया, ठीक है। तो ये जो हमारे सात दर्शन थे हमारे, ये हमने पढ़ लिए, ठीक है फ्रेंड्स। अब आगे इसको कंटिन्यू करते हैं। दर्शन शब्द को अंग्रेजी में फिलॉसफी कहते हैं, यानी कि जिसको हम हिंदी में दर्शन कहते हैं, इंग्लिश में इसी को फिलॉसफी कहते हैं। तो फिलॉसफी जो शब्द है वो यूनानी भाषा के फिलोस और सोफिया शब्दों से मिलकर बना है। दो शब्द थे यूनानी लैंग्वेज के, फिलोस और सोफिया, इन दोनों को एक साथ मिला के फिलॉसफी बनता है, जिसमें फिलोस जो है उसका मतलब होता है लव यानी कि प्रेम, और सोफिया जो है उसका मतलब होता है ज्ञान यानी कि नॉलेज। तो इस तरीके से अगर देखें तो जो दर्शन शब्द हो गया उसका मतलब हुआ ज्ञान के प्रति प्रेम, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फिलॉसफी के अंदर सत्य की प्रकृति को जानने का प्रयास किया जाता है, यानी फिलॉसफी जो होती है इसके अंदर किसी भी सच का नेचर यानी कि उसका नेचर कैसा है इसको जानने की कोशिश की जाती है, लेकिन यह संभव नहीं है। यानी कि फ्रेंड्स आप किसी भी सत्य का, किसी भी सच का नेचर जानने जाओगे क्या आप जान पाओगे? ये मतलब संभव ही नहीं है। तो क्या होता है कि वो सत्य के संबंध में कोई ठोस निष्कर्ष पर पहुँचे तो वो क्यों करते हैं, मतलब कि ये संभव नहीं है कि वो सच से रिलेटेड किसी भी बात से संबंधित किसी ठोस निष्कर्ष पर पहुँचे। तो फिलॉसफी जो है वो सच, सत्य की प्रकृति को जानने का प्रयास करती है। हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार फिलॉसफी प्रत्येक वस्तु से संबंधित है। यहाँ हर्बर्ट स्पेंसर थे, उन्होंने कहा कि फिलॉसफी जो है वो हर चीज़ से रिलेटेड है, ये एक सार्वभौमिक विज्ञान है। उन्होंने कहा फिलॉसफी एक यूनिवर्सल साइंस है, ठीक है, सार्वभौमिक यानी कि यूनिवर्सल। एमुअल कांट ने भी फिलॉसफी को विज्ञान माना। तो हर्बर्ट स्पेंसर के बाद एमुअल कांट थे, उन्होंने भी फिलॉसफी को साइंस माना। फिलॉसफी बोध क्रिया का विज्ञान और उसकी आलोचना है। तो एमुअल कांट ने कह दिया कि फिलॉसफी जो है वह बोध क्रिया की साइंस है और उसकी आलोचना है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, फिलॉसफी के संप्रदायों को चार मूल्य संप्रदायों में विभाजित किया गया। तो जो फिलॉसफी थी इसके संप्रदायों को भी चार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, जो कि इस प्रकार है: प्रकृतिवाद या भौतिकवाद, नेचुरलिज्म, आदर्शवाद या विचारवाद जिसको इंग्लिश में आइडियलिज्म कहते हैं, यथार्थवाद या वास्तववाद जिसको रियलिज्म कहते हैं, एंड प्रयोजनवाद या फिर व्यवहारिकतावाद जिसको प्रैग्मेटिज्म कहते हैं, ठीक है।
अब हम एक एक करके उन चारों संप्रदायों को देखेंगे अपने फिलॉसफी के। तो फर्स्ट है हमारा आदर्शवाद। तो आदर्शवाद जो होता है ये मन की प्रकृति को वास्तविक मानता है। आदर्शवाद के अंदर हमारे मन का जो मतलब हमारे जो मन होता है उसका जो नेचर होता है उसको वास्तविक माना जाता है, यानी कि उसको रियल माना जाता है। आदर्शवाद का मानना है कि जो बात वास्तविक या सच है वो अवश्य ही आध्यात्मिक या मानसिक है। यानी कि इसका मानना है कि जो बात रियल है और सच्ची है वो आध्यात्मिक या फिर मानसिक है। आध्यात्मिक यानी कि स्पिरिचुअल, ठीक है, या मतलब गॉड वगैरह से रिलेटेड जो मतलब कि अंधविश्वास वगैरह होते हैं उनसे रिलेटेड, या फिर मानसिक है, ठीक है। इसे इस बात पर भी बल देता है कि वास्तविकता विचारों, भावों, आदर्शों, मूल्यों से बनी है। तो ये जो आदर्शवाद है ये इस बात पर भी जोर देता है कि जो वास्तविकता है वो विचारों, भावों, आदर्शों, मूल्यों से बनी हुई है। आदर्शवाद क्योंकि ईश्वर को स्वीकार करते हुए मन को वास्तविक मानता है, इसलिए शिक्षा के उद्देश्यों में आत्मानुभूति यानी कि सेल्फ रियलाइजेशन का महत्व देता है। तो आदर्शवाद जो है वो भगवान जो होते हैं उनको स्वीकार करते हुए ये कहता है, वो मन की वास्तविकता को मानता है, यानी कि वो भगवान को भी मानता है और मन की जो हमारी रियलिटी है उसको भी मानता है। तो इसलिए शिक्षा के जो उद्देश्य हैं उनके अंदर आत्मानुभूति यानी कि सेल्फ रियलाइजेशन को महत्व देता है कि हर बच्चे को खुद को यानी कि अपनी सेल्फ रियलाइजेशन उसे होनी चाहिए कि उसके मन में क्या चल रहा है, मतलब कि वो क्या चाहता है क्या नहीं चाहता है, तो उसके अंदर अपने से रिलेटेड सेल्फ रियलाइजेशन होनी चाहिए। तो ये जो शिक्षा का उद्देश्य था आदर्शवाद इसको महत्व देता है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे अपना प्रकृतिवाद, ठीक है। तो प्रकृतिवाद जो है वो प्रकृति को अंतिम सत्य मानते हैं, यानी कि नेचर को, ठीक है। तो इसका मानना है कि व्यक्ति जो है वो विकास करते करते प्रकृति से दूर हो गया है और व्यक्ति को वापस प्रकृति के पास लौटना चाहिए। तो ये आध्यात्मिकता में विश्वास नहीं रखता। आध्यात्मिकता यानी कि मैंने अभी बताया था फ्रेंड्स स्पिरिचुअल यानी कि गॉड से रिलेटेड, अंधविश्वासी जो होते हैं मतलब उनसे रिलेटेड, ठीक है। तो ये आध्यात्मिक आध्यात्मिकता में विश्वास नहीं रखता है प्रकृतिवाद। तो प्रकृतिवाद जो है वो शिक्षा के उद्देश्यों में आत्म अभिव्यक्ति यानी कि सेल्फ एक्सप्रेशन को अधिक महत्व देता है। यानी कि प्रकृतिवाद का मानना है कि जब भी किसी को मतलब शिक्षा का उद्देश्य जो है वो आत्म अभिव्यक्ति को ध्यान में रख के करना चाहिए। यानी कि अगर किसी को शिक्षा दी जा रही है तो उसमें सेल्फ एक्सप्रेशन किसी को सिखाया जाना चाहिए। यानी कि जैसे टीचर्स होते हैं वो बच्चों को पढ़ाते हैं तो उन्हें बच्चों को ही सिखाना चाहिए कि आप अपने आप को कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, दूसरों के सामने कैसे अपने आप को शो कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा प्रयोजनवाद। तो प्रयोजनवाद जो है वो पहले प्रयोग करता था, फिर उसके बाद परिणामों के आधार पर विचारों सिद्धांतों का निर्माण करता है। यानी कि प्रयोजनवाद में पहले किसी चीज़ को इस्तेमाल किया जाता है, फिर उसके बाद जो रिजल्ट्स आते हैं उनके आधार पर विचारों और सिद्धांतों का निर्माण करता है। ये प्रयोजनवाद में होता है। फिर बदलाव ही संसार का नियम है और इस विचार पर जोर देते हुए प्रयोजनवादी सामाजिक कुशलता, लचीलेपन तथा उपयोगिता के सिद्धांत पर आधारित shiksha ke uddeshy प्रस्तुत करता है। तो जो प्रयोजनवाद है उसका मानना है कि जो समाज है इसमें बदलाव होता रहता है, बदलाव ही समाज का यानी पूरे संसार का नियम है। तो इस विचार पर जोर देते हुए ये सामाजिक कुशलता पर, लचीलेपन पर और उपयोगिता का जो सिद्धांत है उस पर आधारित shiksha ke uddeshy जो है उनको प्रस्तुत करता है प्रयोजनवाद। यानी कि इसके ज़रिए किसी भी बच्चे को इस तरीके से शिक्षा दी जानी चाहिए कि वो अपने समाज में कुशलता भी लाए, लचीलापन भी लाए और कुछ ऐसा करे जो उसके समाज के लिए उपयोगी हो। ठीक है, नेक्स्ट हमारा यथार्थवादी। तो यथार्थवादी शिक्षा को विकास की प्रक्रिया मानते हुए वैज्ञानिक दृष्टिकोण तथा व्यावसायिक क्षमताओं के विकास, प्राकृतिक एवं सामाजिक पर्यावरण की जानकारी और जीवन को सुखमय बनाने जैसे शिक्षा के उद्देश्यों को बढ़ावा देता है। तो जो यथार्थवादी हैं वो शिक्षा को विकास की प्रक्रिया मानते हैं, यानी कि उनका मानना है कि शिक्षा के ज़रिए ही किसी का विकास हो सकता है। तो इसलिए वो उसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण, व्यावसायिक क्षमताओं के विकास और प्रकृति से रिलेटेड और सामाजिक पर्यावरण की जानकारी और जीवन को सुखमय बनाने जैसे जो टॉपिक्स होते हैं ये शिक्षा के उद्देश्यों को बढ़ावा देता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स हमने अपना जो हमारा फर्स्ट आधार था कि किसके बेस पे जो शिक्षा के उद्देश्य है उसका निर्माण करना चाहिए, तो पहला था हमारा darshnik Aadhar। तो अब हम दूसरा करने वाले अपना manovaigyanik Aadhar। तो जो मनोविज्ञान होता है, मनोविज्ञान को पहले दर्शन शास्त्र की ही एक शाखा के रूप में माना जाता था, यानी कि इसको पहले ना दर्शन शास्त्र की ही एक शाखा मानते थे, एक ब्रांच मानते थे। तो मनोविज्ञान जो है वो साइकोलॉजी, मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी लैटिन भाषा के साइक और संवहने से मिलकर बना है। ये दो शब्द है, साइक और संवहने, इनसे मिलकर बना है मनोविज्ञान, जिनका मतलब होता है आत्मा का विज्ञान। तो मनोविज्ञान को पहले आत्मा का विज्ञान कहते थे फ्रेंड्स। तो फिर बाद में बहुत सारे लोग आए जिन्होंने इसके ऊपर मतलब मनोविज्ञान के ऊपर रिसर्च वगैरह की, तो फिर ये आत्मा का ज्ञान मतलब जो था इसको छोड़ दिया कि ये बात गलत है। फिर मनोविज्ञान को चेतना का विकास भी माना जाता था। फिर बाद में कहा गया कि जो मनोविज्ञान है वो चेतना का विकास है। चेतना यानी कि आ, किसी भी इंसान की वो स्थिति जिसमें वो हर चीज़ को मतलब सुन सके, महसूस कर सके, है ना, और समझ सके, उसके ऊपर प्रतिक्रिया दे सके, तो वो जो स्थिति हो जाती है उसको चेतना कहते हैं। तो मनोविज्ञान जो था उसने चेतना का विकास कहने लगे फिर उसको, लेकिन फिर बाद में क्या हुआ, इसको भी नहीं माना गया। तो बीसवीं सदी के आरंभ में मनोविज्ञान के क्षेत्र में बहुत सारी अवधारणाएं विकसित हुई, बहुत सारी ऐसी बातें आई जिनके कारण जो मनोविज्ञान को व्यवहार के विज्ञान से जाना जाने लगा। ठीक है, तो बाद में इसको व्यवहार का विज्ञान कहा जाने लगा, लेकिन फिर इसको ये भी मतलब इसको भी अधूरा माना गया। ठीक है, तो मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान और अध्ययन कहा जाता है। तो शिक्षा की समस्याओं को मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पर हल करना शैक्षिक मनोविज्ञान के अंदर आता है। तो शिक्षा की जितनी भी समस्याएं होती हैं उनको मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पर हल करना, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत यानी कि व्यवहार से रिलेटेड ऐसे सिद्धांतों के आधार पर हल करना शैक्षिक मनोविज्ञान के अंदर आ जाता है। ठीक है, प्लेटो के अनुसार अच्छे शिक्षक को छात्र का जो स्वभाव होता है वो पता होना चाहिए कि वो जिस तरीके के बच्चों को पढ़ा रहा है उनको पता होना चाहिए कि जो जिन बच्चों को पढ़ा रहे हैं उनका व्यवहार कैसा है, जिसका मतलब है कि शिक्षा का मनोवैज्ञानिक आधार होना चाहिए। क्यों फ्रेंड्स? क्योंकि अगर टीचर्स को पता ही नहीं होगा कि जिन बच्चों को पढ़ा रहा है वो मानसिक तौर पे कैसे है, उनका व्यवहार कैसा है, तो वो उन्हें किस तरीके से पढ़ाएगा। होता है ना आज के टाइम पे हमारे यहाँ पे कि टीचर्स जो होते हैं वो बच्चों को उनके हिसाब से पढ़ाते हैं, तो ऐसा होना चाहिए। ठीक है, तो शिक्षा जो मतलब जिसका मतलब ये होता है कि शिक्षा का मनोवैज्ञानिक आधार भी होना चाहिए कि शिक्षा के जो उद्देश्य हैं वो मनोवैज्ञानिक आधार पर भी बनाए जाने चाहिए। ड्राइवर ने भी शिक्षा में मनोविज्ञान को ज़रूरी बताते हुए कहा, तो ड्राइवर थे उन्होंने भी मनोविज्ञान को शिक्षा में ज़रूरी बताया कि उन्होंने कहा शिक्षा में दर्शन के ज़रिए उद्देश्य निश्चित किए जाते हैं और शिक्षा में विज्ञान के द्वारा शिक्षण प्रणाली को निश्चित करना चाहिए जो कि मनोविज्ञान है। ठीक है, तो उन्होंने बोल दिया कि दर्शन के ज़रिए जो है वो इस निश्चित मतलब उद्देश्य जो है वो निश्चित किए जाते हैं, चुने जाते हैं। और फिर शिक्षा में साइंस के द्वारा शिक्षण प्रणाली को निश्चित करना चाहिए, यानी कि बच्चा जो है उसका मतलब कि उसकी मनोविज्ञान मतलब उसका दिमाग वो मानसिक तौर पे कैसा है, उसका व्यवहार कैसा है, वो किस तरीके से बिहेवियर करता है दूसरे के साथ, तो इस तरीके से जो है शिक्षण प्रणाली को निश्चित करना चाहिए जो कि मनोविज्ञान कहलाता है। ठीक है, shiksha ke uddeshy के निर्धारण में तथा उद्देश्यों की प्राप्ति में शैक्षिक मनोविज्ञान के सिद्धांत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो शिक्षा के उद्देश्य का जब हम निर्धारण करने चलते हैं, चुनते हैं और इन उद्देश्यों की प्राप्ति में शैक्षिक मनोविज्ञान के जो सिद्धांत हैं वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। साथ ही बाल केंद्रितता, बाल विकास, व्यक्तित्व, अभिप्रेरणा यानी कि मोटिवेशन, अभिवृत्ति, रुचि, समायोजन यानी कि एडजस्टमेंट, अधिगम लर्निंग, मापन एवं मूल्यांकन आदि में भी शिक्षा के उद्देश्यों के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। क्या मनोविज्ञान जो हमारी शैक्षिक मनोविज्ञान के सिद्धांत है, ये बाल केंद्रितता, बाल विकास, व्यक्तित्व मतलब इन सारी पॉइंट्स के अंदर भी उद्देश्यों के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य बच्चों को ध्यान में रखते हुए जीवन से संबंधित तथा लचीले होने चाहिए। तो मनोविज्ञान का मानना है कि शिक्षा के जो उद्देश्य हैं वो बच्चों को ध्यान में रखते हुए उनके जीवन से संबंधित होने चाहिए और लचीले होने चाहिए। इस तरीके से शिक्षा के जो उद्देश्य है वो इस तरीके से बनाने चाहिए ताकि बच्चे जो हैं उनके जीवन से संबंधित हो वो सारी बातें। ठीक है, तो फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बताऊँ, ये जो हमारा चैप्टर है काफ़ी डिफ़िकल्ट, मतलब काफ़ी अजीब सा है, तो मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ आप लोगों को समझाने की। अगर आपको कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ लीजिएगा, ठीक है। चलिए थर्ड करते हैं अपना सामाजिक आधार, कि शिक्षा के जो उद्देश्य थे वो सामाजिक आधार पर भी मतलब उनका निर्माण किया जाता है। तो मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, हमें पता है कि इंसान जब से पैदा होता है जब तक मरता है एक समाज में रहता है, तो वो एक सामाजिक प्राणी है और उसके विकास में शिक्षा को जो स्थान होता है वो सबसे ऊपर होता है। तो मनुष्य चाहकर भी खुद को समाज से अलग नहीं कर सकता। कहाँ जाएगा वो, खुद को समाज से अलग करके नहीं जा सकता, जहाँ भी रहेगा समाज उसके चारों तरफ रहेगा। तो क्योंकि उसकी आवश्यकताओं की जो पूर्ति होती है वो समाज ही करता है, तो वो अपने आप को चाहकर भी अलग नहीं कर सकता। समाज और शिक्षा के बीच एक मजबूत संबंध है और ये एक दूसरे के पूरक है, यानी समाज और शिक्षा एक दूसरे के पूरक है, एक दूसरे के बिना ये अधूरे हैं, ठीक है। शिक्षा समय समय पर उसी तरह बदलती है जिस प्रकार समाज बदलता है। तो जैसे जैसे समाज में बदलाव आते रहते हैं उसी तरीके से शिक्षा की जो प्रणाली होती है वो भी बदलती रहती है। शिक्षा सामाजिक परिवर्तनों का मार्गदर्शन करती है, यानी कि समाज में किस तरीके के बदलाव आने चाहिए शिक्षा उनका मार्गदर्शन करती है, यानी कि उनको रास्ता दिखाती है। समाज शिक्षा को जन्म देता है, यानी कि समाज जो होता है वो शिक्षा को जन्म देता है और शिक्षा एक नए समाज का निर्माण करती है। तो समाज अपने हितों एवं आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए शिक्षा के स्वरूप का निर्धारण करता है, यानी कि समाज जो है वो अपने फ़ायदे के लिए और अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए शिक्षा का एक ऐसा स्वरूप चुनता है जो कि इन सबको पूरा कर सके, उसकी ज़रूरत आ सके, ठीक है। तो शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं वो व्यक्ति का व्यक्तित्व का निर्माण भी करती है, यानी कि शिक्षा के उद्देश्य व्यक्तित्व, जो व्यक्ति होता है उसके व्यक्तित्व यानी कि उसकी पर्सनैलिटी का विकास इस प्रकार करती है कि वो अपने सामाजिक दायित्वों को अनुभव करने और उनके अनुसार किए जाने वाले कामों द्वारा समाज का विकास करने में समर्थ हो सके। यानी कि शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं वो एक इंसान की पर्सनैलिटी का विकास इस तरीके से करती है कि वो अपने जो उसके समाज के लिए जो उसके दायित्व होते हैं वो उनको जाने और उनका पालन करते हुए अपने समाज का विकास करने में समर्थ हो, ठीक है। शिक्षा के सामाजिक आधार पर सामाजिक विकास पर अधिक बल दिया जाता है, यानी कि शिक्षा का जो सामाजिक आधार पर जो उद्देश्य निश्चित किए जाते हैं इनके अंदर सामाजिक विकास पर ज़्यादा बल दिया जाता है कि यानी कि शिक्षा के उद्देश्य इस तरीके के होने चाहिए कि उनसे समाज का विकास हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारा ऐतिहासिक आधार। तो इतिहास पढ़ने के कारणों को अगर हम जान लेंगे तो हम शिक्षा के उद्देश्यों के निर्माण में ऐतिहासिक आधार की भूमिका को भी खुद ही समझ जाएंगे कि अगर हम इतिहास पढ़ क्यों रहे हैं, इन कारणों को जान लेंगे तो शिक्षा के उद्देश्य जब हम बनाने चलते हैं तो उसमें ऐतिहासिक आधार की क्या भूमिका होती है इसको हम खुद समझ जाएंगे। इतिहास पढ़ने के निम्नलिखित कारण है, चलिए उन्हें देखते हैं।
फर्स्ट है लोगों और समाज को समझने में सहायक होता है इतिहास। समाज में होने वाले परिवर्तनों को समझने में मदद करता है इतिहास, यानी कि समाज में क्या-क्या बदलाव आ रहे हैं उनको समझने में। नैतिक समझ बनाने में भी मदद करता है इतिहास। और हमारे जीवन में इतिहास जो है वो बहुत महत्वपूर्ण भी है और अच्छा नागरिक बनने के लिए भी इसका, इसकी पढ़ाई करना ज़रूरी है और पहचान बनाने में भी मदद करता है इतिहास और कार्य जगत में भी उपयोगी होता है इतिहास। तो ये सब कारण है कि हमें इतिहास क्यों पढ़ना चाहिए। तो इसीलिए जो है शिक्षा के जो उद्देश्य है जब उनका निर्माण करने चलते तो ऐतिहासिक आधार भी होना चाहिए उसमें। तो इतिहास को जानना और भविष्य में उससे सीख लेकर आगे बढ़ना ही इतिहास अध्ययन का मुख्य उद्देश्य है। ठीक है, तो इतिहास जो है वो हमेशा ही शिक्षा के उद्देश्यों के लिए प्रेरणा स्रोत रहा है। तो इसलिए इतिहास को हमेशा अपनी शिक्षा में सम्मिलित करके चलना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा आर्थिक आधार। तो समाज की आर्थिक दशाएं जो है वो शिक्षा के उद्देश्यों के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। यानी कि समाज जो उनकी आर्थिक दशाएं कैसी हैं, पैसों से रिलेटेड उनकी स्थिति वगैरह ये सब। ठीक है, तो ये सब जो होते हैं ये भी शिक्षा के उद्देश्य का जब निर्धारण करने चलते हैं, चुनने चयन करने चलते हैं तो उसमें महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। शिक्षा हमें व्यावसायिक क्षेत्र में प्रवेश करने और समायोजन करने में सहायता करती है। शिक्षा के ज़रिए ही हम किसी बिजनेस में एंट्री कर सकते हैं और उसमें एडजस्टमेंट वगैरह भी कर सकते हैं। समायोजन का मतलब होता है एडजस्टमेंट। शिक्षा राष्ट्र को आर्थिक रूप से विकसित करने में भी अपना योगदान देती है। तो जो शिक्षा होती है ये एक देश को अपना आर्थिक रूप से अपना विकास करने में भी अपना योगदान देती है। शिक्षा के बिना समाज का आर्थिक विकास कठिन है। क्यों फ्रेंड्स? जब हम पढ़ेंगे लिखेंगे तभी तो हम कुछ जॉब वगैरह करेंगे, तभी तो हमारी कुछ मतलब तभी तो हम अपने देश की जो आर्थिक स्थिति होगी वो अच्छी कर सकेंगे। तो शिक्षा के बिना ये सब नामुमकिन है और शिक्षा को आर्थिक विकास की आत्मा माना जाता है। तो इसलिए shiksha ke uddeshy को निर्धारित करते समय आर्थिक आधार को भी ध्यान में रखना ज़रूरी है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा राजनीतिक आधार। तो शिक्षा जो है वो व्यवस्था कुछ जगहों पर, यानी कि शिक्षा की जो व्यवस्था होती है वो कुछ जगह पर केंद्र सरकार के हाथों में होती है, कई जगह पर जो प्रांतीय सरकार होती है यानी कि राज्य सरकार वगैरह उनके हाथों में होती है, और कई जगह पे ऐसी होती है कि केंद्र और राज्य सरकार जो होती है वो दोनों मिलकर एक जगह किसी संस्था को चलाते हैं। तो इससे पता चलता है कि शिक्षा पर राजनीति का भी नियंत्रण है। तो राजनीति शिक्षा को चार तरीके से नियंत्रित करती है। पहला, वैधानिक नियंत्रण, यानी कि संविधान की धारा 11 के अनुसार हर राज्य को अपने क्षेत्र में शिक्षा की व्यवस्था करना ज़रूरी है। ठीक है, तो हर राज्य जो है अपनी अपनी शिक्षा संहिता के अनुसार, यानी हर राज्य की खुद की एक शिक्षा संहिता होती है, उसके अनुसार वो अपने क्षेत्र में शिक्षा पर नियंत्रण रखते हैं। तो ये होगा वैधानिक नियंत्रण। दूसरा आता है आर्थिक नियंत्रण भी रखते हैं वो। तो वित्तीय मामलों में भी शिक्षा जो होती है पूरी तरीके से शासन पर निर्भर करती है। वित्तीय मामले यानी कि पैसों से रिलेटेड जितनी भी बातें होती हैं, शिक्षा पूरी तरीके से शासन पर यानी कि राजनीति पर निर्भर करती है।
थर्ड है शैक्षिक नियंत्रण। तो शासन अपने लक्ष्यों, आवश्यकताओं तथा राष्ट्रीय नीति के अनुसार पाठ्यक्रम, विद्यालय व्यवस्था, शिक्षण विधियों, परीक्षा पद्धति आदि का स्वरूप निर्धारित करता है। यानी कि जो सरकार होती है वो अपने लक्ष्य और अपनी ज़रूरत के हिसाब से, राष्ट्रीय नीति के हिसाब से पाठ्यक्रम यानी कि बच्चों को जो पढ़ाया जाना चाहिए वो किताबें कैसी होनी चाहिए, विद्यालय की व्यवस्था कैसी होनी चाहिए, शिक्षण विधियाँ कैसी होनी चाहिए, परीक्षा पद्धति, इन सब का निर्धारण करती है और शिक्षा संस्थाओं को इन्हीं का पालन करना होता है। तो सरकार जो है इस तरीके से भी शिक्षा पर जो है अपना नियंत्रण रखती है। फोर्थ है हमारा प्रशासनिक नियंत्रण, यानी कि शिक्षा संस्थाओं को हर राज्य शासन द्वारा निर्धारित शिक्षा संहिता के अनुसार ही करना होता है काम। यानी कि शिक्षा संस्था जो होती है उनको हर काम अपने राज्य के, यानी कि राज्य जो होता है वो हर स्कूल को, हर संस्था को एक शिक्षा संस्था दे, संहिता दे देता है। तो हर शिक्षा संस्था को उसी के हिसाब से काम करना होता है। इसके अलावा प्रधानाचार्य, अध्यापकों की नियुक्ति यानी कि टीचर्स को जो ज्वाइनिंग वगैरह होती है, विभिन्न संस मतलब कि विभिन्न संस्थाओं को सरकारी मान्यता आदि में भी शासन का यानी कि सरकार का, राजनीति का जो होता है नियंत्रण होता है। ठीक है, तो किसी भी देश में shiksha ke uddeshy राजनीति से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकते। अभी मैंने बताया आपको फ्रेंड्स कि राजनीति जो है वो किन किन तरीके से प्रभावित करती है शिक्षा को। तो किसी भी देश में शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं वो राजनीति से प्रभावित हुए बिना रह ही नहीं सकते। तो shiksha ke uddeshy निर्धारित करने में राजनीतिक आधार पर भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। शिक्षा के उद्देश्यों के निर्धारण में एक विकासशील एवं लोकतांत्रिक समाज के संदर्भ में सभी आधारों, दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक, ऐतिहासिक, आर्थिक व राजनीतिक की विशिष्ट भूमिका है। यानी कि जब शिक्षा के उद्देश्य जो होते हैं इनका निर्धारण करने चलते हैं, इनको चुनने चलते हैं, इनका निर्माण करने चलते हैं, तो एक विकासशील और लोकतांत्रिक समाज के संदर्भ में ये जितने भी आधार हैं, दार्शनिक, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक, ऐतिहासिक, आर्थिक, राजनीतिक, इन सब के अलग भूमिका, इनकी विशेष भूमिका। यानी कि शिक्षा के उद्देश्य का जब हम निर्माण करने चलते हैं तो हर एक आधार अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और शिक्षा के उद्देश्य कम और अधिक मात्रा में, यानी कि शिक्षा के जो उद्देश्य होते हैं कोई कम तो कोई ज़्यादा मात्रा में इनसे प्रभावित होता है। यानी कि जैसे कि सोच लो दार्शनिक आधार जो होता है वो शिक्षा के उद्देश्य को ज़्यादा प्रभावी कर रहा है, और यही मनोवैज्ञानिक जो हमारा आधार हो गया ये शिक्षा के उद्देश्य को थोड़ा कम प्रभावित कर रहे हैं। तो कम या ज़्यादा कहीं ना कहीं ये प्रभावित करते ही करते हैं। ठीक है, तो ये हमारा फ्रेंड्स जो हमारा चैप्टर था यूनिट सेकंड का चैप्टर फोर वो कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको ये समझ आया होगा। मैं एक बार और बता दूं, चैप्टर थोड़ा ट्रिकी सा था, मतलब समझने में थोड़ा डिफ़िकल्ट था, लेकिन अगर आप कोशिश करोगे तो समझ आ जाएगा। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछिएगा ज़रूर, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप हमें हमारी सोशल साइट जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आप हमें हमारे Telegram group पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर तो ज़रूर कीजिए।